हेलो दोस्तों आज मैं आपको बताने माला हूँ कि आप अपने फेस्बूक के कुस्टमर केर से कैसे बात कर सकते हैं दोस्तो अगर आपके facebook पर कोई भी problem आ गया है जैसे facebook हाय खहो गया है या facebook का account골 हो गया है या another किसी भी कोई भी problem आ गया है facebook से related तो मैं आपको बताँगा कि आप अपने facebook customer care से direct call पर बात कर के आप अपना problem कैसे solve करवा सकते हैं तो आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ यह वाथ कि आपको अपने का मर्यूड के हर से आप कैसे बात कर सकते हैं तो दोस्तो चानल परना है तो सब्सक्राइब कर लिए आगे बीजिए टाप को बीटियों विटेए लिए वाला ने कि आप अपना फेस्बुक कस्टमर केर से आप कैसे बात कर सकते हैं तो दोस्तों उसके लिए चलना है अपने खुरूम ब्राजर को ओपन करना है यहां से आप जैसे खुरूम पर आपको उपन करते हैं तो यहां पर सर्च बार पर आपको सर्च करना है यहां पर आपको सर्च करना है फेस्बुक कर लेना है आपको सर्च करने के बाद यहां सब आपको दिख रहा है फेस्बुक कस्टमर के इसी पर आपको क्लिक करना है पहली साइड है इसी पर आपको क्लिक करना है यहां पर पहली साइड आई यहां पर इसी पर आपको क्लिक करना है यहां से आपको करना क्या है यह इस तरह का इंटरफेस अपन होगा तो दोस्तों यहां से आपको ऊपर की तरफ दिख रहा होगा यहां से आपको ऊपर की तरफ दिख रहा होगा यहां से आपको को यहां पर सर्च करना है यहां पर आपको सर्च करना है फेस्बुक कस्टमर केर नमबर यहां से आप फेस्बुक कस्टमर केर नमबर लिख लिजे फेस्बुक कस्टमर केर नमबर यहां से आपको फेस्बुक कस्टमर केर इसमें आपको लिख लेना है लिखने के बाद दोस्त अब यहाँ से दोस्तों मैं आपको को बल्कुल क्लिक न Repele को बता रहा हूं कौन क्लिक करना है दोस्तों वीडियो को लास्ट देगे तभी आपको समझ मैंगा यहाँ पर दिख रहा है कॉस्टमर एक्सपीरियेंस प्लेटफर्म फेस्बुक हेलफ लाइन कॉस्टमर केर यहाँ पर सेकेंड नमबर पर लिखा आएगी कॉस्टमर एक्सप इंट्रफेस आएगा इंट्रफेस आने के बाद दोस्तों यहाँ से आप निचे यहाँ निचे आने के पाद यहाँ लिख रहा है कॉस्टमर एक्सपीरियेंस मैनेजमेंट ट्राइश सर्वेश सी इम सर्वे यहाँ से आपको दिख रहा है यहाँ पर यहाँ पर यही आपका जो Facebook customer care का number है और दोस्तों यहां से आपको पताते हूं कि यह call लगाएगा यह इस number पर तो आपको call लगेगाना है आपको इसके लिए एक extra recharge जाता है जो की toll free नमर पर बाते करनी है तो उसके लिए एक extra recharge जाता है वो एक extra recharge आप कराते हैं अपने mobile में तो अभी आपका यह number लगेगा अगर आप नमबर लगाना चाहते हैं फेस्बुक से कोई भी रिलेट समस्या है तो आप दूर कर सकते हैं इस